Hi, this is Mian Ahsan. आज हम बात करेंगे कि Illustrator में हम किस तरह से कलर्स कर सकते हैं ऑब्जेक्ट्स में। So let's start. File menu open. एक फाइल मैं अपने पास में ओपन कर रहा हूँ, इसमें डिफरेंट आउटलाइंस मौजूद हैं जो कि हाईलाइट हो रही हैं by placing my mouse pointer there. या आप उन पर क्लिक करके उन्हें सेलेक्ट भी कर सकते हैं। हमें स्वॉचेस पैनल लेना है वर्क स्पेस में से। अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं यूट्यूब पे तो फिर आपके पास में ये वर्क स्पेस की सेटिंग सेम होगी। अगर नहीं कर रहे हैं तो आप मुझे यूट्यूब पे फॉलो कर सकते हैं, पूरा कोर्स Illustrator का वहाँ पे अवेलेबल है। जिन लोगों के पास स्वॉचेस पैनल नहीं आ रहा, आप सिंपली विंडोज़ मेन्यू में जाएंगे and just look for the S और स्वॉचेस पैनल को कॉल कर लेंगे। मैं इस पैनल को पॉप आउट करवा रहा हूँ आपकी कन्वीनियंस। मुझे यहाँ पे कलर्स करने हैं। हम रैंडम कलर्स को एक्सपेरिमेंट करते हुए मैं किसी भी कलर पे क्लिक करता हूँ तो ये कलर इस वक्त में स्ट्रोक के लिए अप्लाई हुआ, इसलिए हमें कोई विजुअल इफेक्ट जो है वो नहीं मिल रहा। स्ट्रोक का पॉइंट साइज वन है। ये स्ट्रोक के लिए क्यों अप्लाई हो गया? मैं तो इसमें फिल करना चाह रहा हूँ। सिंपली मेरे पास में ड्रॉ मोड के अंदर स्ट्रोक जो है वो हाईलाइट। आप अनडू भी कर सकते हैं या कैंसिल साइन के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। मुझे स्ट्रोक अलाउड नहीं करनी थी अभी, वो हम नेक्स्ट में इंशाल्लाह देखेंगे कि हम किस तरह से स्ट्रोक और कलर्स एक साथ अप्लाई कर सकते हैं। मुझे इसके अंदर फिल को जो है वो फैसिलिटेट करना है, फिल मुझे देखना है, तो सिंपली आप फिल बॉक्स के ऊपर क्लिक करेंगे। Now it's on the upper stacking order. अब आप अगर स्वॉचेस में से किसी भी कलर पे क्लिक करेंगे तो वो फिल के लिए जाए। Simple. How we did it? Just get select any artwork you want to fill and click from the swatches for the color. Get select, click on the color. वो कलर जो है वो आपके पास में फिल होते चले जाएंगे। Click and just get filled with the desirable color. Get select and click again. यहाँ पे आपके पास में बाय डिफॉल्ट कलर स्कीम जो है वो लिस्टेड आ रही हैं। आप कलर फिल करने के बाद भी किसी कलर को ऑल्टर करना चाह रहे हैं तो पॉसिबिलिटी मौजूद है, आप उसको ऑल्टर कर सकते हैं। नेक्स्ट कलर अप्लाई किया जा सकता है कन्वीनियंट। नेक्स्ट कलर अप्लाई किया जा सकता है कन्वीनियंट। ये मेरे पास में एक आर्ट वर्क मौजूद है। इसी तरह अगर आप सन के अंदर भी कोई कलर करना चाहते हैं तो yes, it's possible. Just get selected and click on the swatch. यहाँ पे कुछ और सेटिंग्स हमारे पास अवेलेबल हैं, लाइक जैसे कि ए आई मौजूद है। ए आई जो है ये लाइब्रेरीज आइकॉन को रिप्रेजेंट करती है, लाइब्रेरी आइकॉन्स को रिप्रेजेंट करती है। ए आई आर्ट हिस्ट्री के ब्रश कलर्स मौजूद हैं, सेलिब्रेशंस के कलर मौजूद हैं, कलर प्रॉपर्टीज आपके पास में आपको ब्राइट कलर चाहिए, कूल कलर चाहिए, just simply click on the bird, आपके पास में एक पैनल पॉपअप करेंगे, आपके पास में Illustrator में मौजूद सारे ब्राइट कलर्स जो हैं यहाँ पे विजिबल। इन एरो कीज पे आप क्लिक करके उसी लिस्ट के अंदर नेविगेट कर सकते हैं अपने डिजायरेबल कलर्स को access. Hope you guys understand it. Thank you.